हेलो एवरीवन, मैं हूं Shailja Joshi. स्वागत है आपका WORLD'S TOP EDUCATION में। कौन बनेगा करोड़पति 2020 के लिए फर्स्ट IVR कॉल रिसीव करने के बाद आप में से कई लोगों को ऑनलाइन ऑडिशन के लिए सेकेंड IVR कॉल भी आ चुकी है और कई लोगों को भी कॉल आएगी। जिन्हें कॉल आई है उन्हें बहुत बहुत बधाई। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि ऑनलाइन ऑडिशन कॉल आने के बाद आपको क्या करना है। पहले सुनते हैं कि IVR कॉल में आपसे क्या कहा जाएगा।
Welcome to Kaun Banega Crorepati. Please let me know the language in which you would like to continue this call. Hindi के लिए एक दबाइए। Press 2 for English.
सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। मानो आपने हिंदी के लिए एक दबाया।
कौन बनेगा करोड़पति के ऑनलाइन ऑडिशन के लिए चुने जाने पर आपको बहुत बहुत बधाई। आपका ऑनलाइन ऑडिशन 6 जून 2020 की तारीख को सुबह 11 बजे होगा। क्या आप ऑडिशन के समय उपलब्ध रहेंगे? यदि हाँ तो एक दबाइए, यदि नहीं तो दो दबाइए।
आप हाँ के लिए एक दबाएंगे। यहाँ ऑडिशन की डेट 6 जून 2020 बताई गई है। आपकी जो भी डेट होगी वो आपको बता दी जाएगी। उस डेट को सुबह 11 बजे जनरल नॉलेज का टेस्ट होगा।
यदि आप ऑडिशन के बाद मुख्य दौर के लिए चुने जाते हैं तो आपको जुलाई और नवंबर 2020 के बीच कुछ दिनों के लिए शूट के लिए मुंबई आना पड़ सकता है। क्या आप इस दौरान शूट के लिए उपलब्ध रहेंगे? यदि हाँ तो एक दबाइए, यदि नहीं तो दो दबाइए।
जुलाई से नवंबर के बीच शूट होगा। आप अवेलेबल हैं तो आप हाँ के लिए एक दबाएंगे।
धन्यवाद। अब आपको ऑडिशन से संबंधित जो सूचना दी जाएगी उसे ध्यान से सुने। आपको अपने नाम और पहचान के प्रमाण के रूप में निम्नलिखित दस्तावेजों में से किसी एक की सॉफ्ट कॉपी के साथ ईमेल के जरिए भेजना होगा। ध्यान रहे कि ये दस्तावेज हिंदी या अंग्रेजी में होने चाहिए। पैन कार्ड के साथ जन्म प्रमाण पत्र या पासपोर्ट या मतदाता प्रमाण पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस या यूआईडी यानी आधार कार्ड।
आपको अपने डॉक्यूमेंट्स की सॉफ्ट कॉपी यानी इमेज भेजनी है और इसे आप ईमेल से भेजेंगे और यह डॉक्यूमेंट्स हिंदी या इंग्लिश में होनी चाहिए। किसी रीजनल लैंग्वेज वाली डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजनी है। आपको नाम और पहचान के प्रमाण के लिए PAN card, passport, voter ID, driving licence या आधार कार्ड में से किसी एक की सॉफ्ट कॉपी भेजनी है।
आपको अपने आवासीय पते के प्रमाण के रूप में निम्नलिखित दस्तावेजों में से किसी एक की सॉफ्ट कॉपी के साथ ईमेल के जरिए भेजना होगा। ध्यान रहे कि ये दस्तावेज हिंदी या अंग्रेजी में होने चाहिए। टेलीफोन या बिजली का बिल या पासपोर्ट या मतदाता प्रमाण पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस या राशन कार्ड या यूआईडी यानी आधार कार्ड।
आपको अपने एड्रेस के प्रमाण के लिए टेलीफोन या electricity bill, passport, voter ID, driving licence, ration card या आधार कार्ड में से किसी एक की सॉफ्ट कॉपी भेजनी है। यानी नेम एंड आइडेंटिटी प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट और एड्रेस प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट।
आपको अपने नाम, मोबाइल नंबर और इन दस्तावेजों के साथ एक ईमेल 5 जून 2020 को या उससे पहले kbc response at the rate set India dot com पर भेजना होगा।
अब यह इम्पॉर्टेंट स्टेप है। आप ईमेल में इन डॉक्यूमेंट्स की इमेज के साथ अपना नाम और अपना मोबाइल नंबर भी लिखेंगे और फिफ्थ जून 2020 तक इसे KBC response at set India dot com पर भेज देंगे। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि आप वही मोबाइल नंबर लिखें जिस पर आपको ऑनलाइन ऑडिशन के लिए कॉल आई है। हो सकता है आपने कॉल फॉरवर्डिंग की हो, तो पता लगा लीजिए कि कौन से नंबर पर कॉल आई है और वही मोबाइल नंबर ईमेल में लिखिए। और दूसरी बात, आपने ऐप से रजिस्टर किया है तो इस मोबाइल नंबर के साथ जो ईमेल आपने रजिस्टर किया है उसी ईमेल आईडी से मेल भेजना है।
कृपया ध्यान दें कि आपको अपना पंजीकरण पूरा करने के लिए ऑडिशन के दिन सुबह साढ़े दस बजे SonyLiv App पर लॉगिन करना होगा। जीके अर्थात सामान्य ज्ञान की परीक्षण सुबह 11 बजे शुरू हो जाएगी और देर होने पर आपको लॉगिन करने की अनुमति नहीं होगी।
दिए गए डेट को आपको SonyLiv App पर लॉगिन करना है साढ़े दस बजे यानी टेन थर्टी ए एम को। यहाँ पर ध्यान रहे, SonyLiv App में लॉगिन करते वक्त पुराने जिस भी ईमेल आईडी से या मोबाइल नंबर से लॉगिन किया हुआ हो तो उससे पहले लॉग आउट या साइन आउट कर लें। फिर जिस नंबर पर कॉल आई है उस नंबर से या उससे जुड़ी ईमेल आईडी से लॉगिन करें। आपका जनरल नॉलेज का टेस्ट होगा और प्लीज टाइम का खास ख्याल रखें क्योंकि लेट लॉगिन नहीं करने दिया जाएगा।
जब आप सामान्य ज्ञान परीक्षण पूरा कर लेंगे तो आपको अपने बारे में कुछ जानकारी वीडियो रिकॉर्ड कर अपलोड करके भेजनी होगी।
वीडियो रिकॉर्डिंग से संबंधित बाकी निर्देश आपको ऑडिशन के दिन ही दिए जाएंगे। कृपया निर्देशों का बहुत सावधानी से पालन करें। ऑडिशन प्रक्रिया पूरी करने और अगले राउंड में जाने का मौका पाने के लिए आपको सभी वीडियो अपलोड करने होंगे।
अब बात वीडियो अपलोड करने की, जो आपको जनरल नॉलेज टेस्ट देने के बाद अपलोड करनी है। आपको डिटेल्स टेस्ट देने के बाद बता दिए जाएंगे। और यहाँ पर कहा गया है कि सभी वीडियोस अपलोड करने होंगे, यानी दो या दो से ज़्यादा वीडियोस अपलोड करने को कहा जाएगा।
मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ऑडिशन और शो में आगे की भागीदारी www.sonyliv.com पर उपलब्ध नियम और शर्तों के अधीन होगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमें kbcresponse@setindia.com पर ईमेल भेज सकते हैं।
यानी आपको और भी कोई डाउट हो तो K B C response at set India dot com पर ईमेल कर सकते हो।
फिर से सुनने के लिए स्टार दबाइए।
आपको अगर कोई बात समझ में ना आई हो तो शॉर्ट में वे दोबारा इंफॉर्मेशन रिपीट करते हैं। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि सभी कुछ क्लियरली एक्सप्लेन कर सकूं। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिख दें, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगी। आप सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।